हेलो व्यूअर्स, मैं लोकेश, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एंशिएंट Herbal रेमेडी में। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सदैव ही एक Medicinal Plant को लेकर चर्चा करते हैं। तो आज हम जिस Medicinal Plant की चर्चा करेंगे वो आपके सम्मुख है। ये देखिए, आप में से बहुत से भाई बंधु इसे जानते भी होंगे, विशेषकर जो हमारे ग्रामीण अंचलों में रहते हैं या जो कस्बों में भी रहते हैं या जिनके आसपास नेचुरल ये वेजिटेशन या ये पादप समुदाय जैव विविधता रहती है। तो ये देखिए, इस पादप का जो नाम है ये है जंगली strawberry. तो चैनल को शुरू करने से पहले हमारा आप सबसे अनुरोध है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, और अगर हम आप हमारे पुराने व्यूअर हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि हमारे आने वाली रोचक वीडियोज़ और जो ज्ञानवर्धक भी होती हैं और मोटिवेशनल भी होती हैं वो आप तक तुरंत बिना विलंब के पहुँचे। तो ये देखिए, आप देख पा रहे हैं ये strawberry का, जंगली strawberry का पौधा है और इसका जो एक जो नाम है उसको वुडलैंड strawberry भी कहते हैं और एल्पाइन strawberry के नाम से भी जाना जाता है। ये बहुवार्षिक पौधा है। ये देखिए, ये जो पौधा है ये जो रोज़ फैमिली में आता है और ये हमारे उत्तरी हेमिस्फीयर है और जो हमारा ये और जो क्षेत्र है हमारे भारत के, तो उनमें विशेषकर पाया जाता है। और अगर हम इसका लोकल नेम की बात करें तो वो है फ्रेगेसिया वेस्का। और ये अगर हम इसके उनकी बात करें कि ये पाया कहाँ जाता है, कि जो इसका वास स्थान है, तो आपको कहीं भी ये जो हमारे पठारी चट्टान हो गए हैं, जैसे उनके उनके निचले हिस्से हैं, नमी वाली जगह हैं, वहाँ ही आपको आसानी से मिल जाएगा। और सौ से जो तीन सौ मीटर की जो ऊंचाई है उसमें आपको आराम से मिल सकता है। ये विशेषकर दक्षिणी हिमालय में पाया जाता है। और इसका विशेष गुण होता है, इसमें फल लगते हैं, पीले रंग के इसमें फूल आते हैं और जो फल होते हैं इसके वो लाल रंग के होते हैं। दिखने में वो जैसे कि हमारे पर्वतीय क्षेत्रों में उत्तराखंड के काफल पाया जाता है तो उसके दाने के समान ही होते हैं। तो इसे छोटा काफल भी बोला जाता है कई जगह पे। और जो इसका जो फल का जो स्वाद होता है वो बहुत स्वादिष्ट, कहते हैं खट्टा और मीठा होता है और वो बहुत सुगंधित भी होता है। तो विशेषकर हमारे ग्रामीण क्षेत्र के हमारे जो व्यक्ति हैं वो इसका प्रयोग करते हैं और विशेषकर जो छोटे बच्चे होते हैं वो इसको बहुत से खाते हैं।
और ये मुख्यतः एक ये जंगली प्रजाति है, लेकिन विशेषतः ये सजावट के लिए भी और जो इसके रंग बिरंगे जो उसके इसमें फल लगते हैं, उनके लिए इसे garden में भी उगाया जाता है। और एक देखा जाए तो अगर नेटिव हम इस पौधा कहें तो यूरोप का ये मूल निवासी है और ये एशिया में भी बहुत से पाया जाता है। और पुरातन काल से ही इसकी मेडिसिन वैल्यू तो है ही, मेडिसिन वैल्यू के साथ साथ भोजन के रूप में भी। और ये इसके फलों को है कि ये जंगल से तोड़ के wild हार्वेस्टिंग किया जाता है। तो उसके बाद जैसे कि इसको स्थानीय घर में ही इसका प्रयोग किया जाता है। और ये हमारे जो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ हैं, उनके उपचार में भी बहुत लाभकारी है। विशेषतः जैसे स्वास्थ्य संबंधी परेशानी है, उनके बारे में भी हम आपको बताएँगे। तो आप देखिए, इस टाइप से होता है। पहले हम आपको दिखाते हैं इसकी पत्ती। देखिए, इसकी पत्ती इस टाइप से होती है। ये आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, जो इसकी पत्ती है, ये इस टाइप से होती है। एक पत्ती है, उसमें सात जो है सहायक पत्तियाँ देखो, ये एक पूरे पर्णरंध्र से ऐसी पत्तियाँ निकले रहती हैं और जो इसकी पत्तियाँ ये सारी होती हैं, देखिए, आप देख सकते हैं किसकी एक ये जो मूल जो जड़ है, उससे ये पत्तियाँ निकलती हैं। ये ये देखिए, इसमें पत्तियाँ निकल रही हैं, आप देख रहे हैं, ये नई पत्ती भी निकल रही है। तो ये तो इस टाइप से होता है, यहाँ भी नमी वाली जगह है, आप देख रहे हैं, आसपास आपको ये नमी दिख रही है तो यहाँ शायद धूप भी कम आती है तो ऐसी ही जगहों पर ये विशेषतः मिलता है। तो रोगोपचार की बात करें तो अगर किसी को जैसे दस्त हो जाता है तो उसमें ये लाभकारी है, और जैसे आंत्र शोथ होता है, उसके जो हमारे बहुत सी बहुमूल्य या हमारी दवाइयाँ जो बनाई जाती हैं शोथ के लिए, उसमें इसका प्रयोग होता है। और अगर किसी को बवासीर का रोग है तो उसमें लाभदायक है, जैसे गले की खराश है, उसमें विशेष लाभ देता है। और जैसे मुँह के में छाले हो जाते हैं हमारे कभी कभार तो उसमें भी बहुत अधिक लाभकारी है। ये देखिए, आप देख पा रहे हैं। और जैसे कि मामूली जलन हो जाती है या कहीं पर कट या खरोंच लग जाता है तो उसमें भी ये विशेष लाभ देता है। ये देखिए, हम इसको आपको जो हमारा प्राकृतिक वास, जो वातावरण है, उसमें आपको दिखा रहे हैं तो आसपास देख सकते हैं इसके आप ये बहुत से ये बहुत से फर्न हैं, इसमें और जो प्रजाति के भी हमारे कुछ ये पौधे हैं, ये भी Medicinal Plant हैं, ये भी उगे हुए हैं, ये देखिए। और कुछ हमारी ये आपको घास भी दिखाई दे रही है और पत्ती और जड़ जो मुख्य रूप से इसके प्रयोग किए जाते हैं। और अगर हम इनमें केमिकल की बात करें, जिसमें रसायन पदार्थ जो इसमें मिलते हैं मुख्यतः, वो है अल्कोहल, एस्टर, लैक्टोन, कीटोन। तो मुख्यतः जो है ये प्रयोग में जो आता है हमारे औषधियों के, ये औषधियों को और भी गुणकारी और लाभदायक बना देते हैं और जो प्रभावशाली भी इनसे होती हैं। तो देखिए, और कुछ हमारे देश के कुछ क्षेत्र हैं या हमारे विदेश हैं, उनमें इसकी खेती भी की जा रही है या खेती की संभावना है। हम तो हमेशा ही कहते हैं कि आप हमेशा ही हमारे जो वन क्षेत्र हैं, उनको वनाग्नि से बचाएँ, या अगर कोई अराजक तत्व हैं, अनैतिक तत्व हैं, जो हमेशा ही वनाग्नि को लगा देते हैं, या या स्वयं ही अग्नि लगाते हैं, कुछ ऐसे व्यक्ति भी होते हैं तो आप उनके प्रति कानूनी कार्रवाई करिए और पुलिस को तुरंत सूचित करिए, क्योंकि हमारी न्याय संहिता कानून व्यवस्था है, उसी के लिए बनी हुई है कि हम जागरूक बने। और ऐसे कार्यों में अगर इस टाइप से होते हैं, कोई अनैतिक कार्य कर रहा है तो अपना साहस दिखाएँ, जिससे कि हमारे की पारिस्थितिकी बची रहे और हमारे बहुत से पौधे ऐसे हैं जो विलुप्त प्राय हो गए वनाग्नि के लगते विलुप्त प्राय और संकटग्रस्त हो चुके हैं, क्योंकि इनके वंशानुक्रम नष्ट हो चुका है, क्योंकि हर साल वनाग्नि लगती है तो इनका शायद जो बीज अगर बनेंगे ही नहीं तो नए पौधे कहाँ से होंगे? तो इनका ये संकट विलुप्त हो चुके हैं। और कुछ तो ऐसे हैं जो संकट में हैं, कुछ कुछ बच्चे कुछ कहीं बचे हुए हैं तो इतने जल्दी ये विकसित नहीं होते, इनको सालों सालों, इनको शायद सैकड़ों साल लग जाते हैं दोबारा पुनः अपनी जगह में स्थापित होने में। तो आपसे हमारा ये अपील भी है कि आप कभी भी ऐसा कोई अनैतिक कार्य करें तो उसकी सूचना तुरंत कोतवाली में दें। यह भी एक परोपकार का ही कार्य होगा, क्योंकि फल हमें ये पादप औषधीय हम फल कहें या पादप कहें, वृक्ष कहें, हमें बहुत कुछ देते हैं कि शायद इनकी जड़ भी, तना भी, पत्ती भी और कमर्शियल यूज़ में भी हमारे लाभकारी होते हैं। और लास्ट हम जाते जाते भी हमें ईंधन रूपी लकड़ी देके जब तक इनकी राख नहीं बनती है तब तक हमें लाभ देते हैं। जो हमारे कुछ वृक्ष हैं ऐसे हम दिखाते हैं वो कमर्शियल यूज़ के भी हैं। चलो ये तो अभी हम एक ये पादप की या हम श्रब की बात कर रहे हैं, हम इसको छोड़ के भी हम एक बृहद परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग हमारी बात को समझेंगे। और एक दूसरी एक कठिनाई जो ये आ रही है हमारे उत्तराखंड राज्य में विशेषकर कि यहाँ भू कानून का पहल तो बहुत समय से हो रही है लेकिन आ नहीं पा रहा है। तो आप लोग भी उस भू कानून को लाने में समर्थन करें, हम भी आपके साथ हैं, जिससे कि हमारे राज्य का पलायन भी रुके और हमारे राज्य का जो प्राकृतिक सौंदर्य है, जो नैसर्गिक सुंदरता है, वो भी बने रहे और हमारे उत्तराखंड की संस्कृति और जो पारंपरिक सभ्यता है वो भी बने रहे, क्योंकि हमारा जो विशेष नाता है उत्तराखंड वासियों का वो हमारे नैसर्गिक जो हमारी सुंदरता है या प्राकृतिक जो हमारी संपदा है, उसमें पशु पक्षी उनसे भी जुड़े हुए हैं बहुत से जो हमारे क्षेत्रीय जो हमारे त्यौहार होते हैं या और जो हमारे आयोजन होते हैं होते हैं या जो तीज त्यौहार हम मनाते हैं तो उनमें भी हमारे जो कुछ पर्व हैं, उनमें भी हमारे इन ये पौधे हैं या पशु पक्षी जो है उनका भी स्मरण किया जाता है। तो उनसे भी हमारा विशेष लगाव रहा है हमारे उत्तराखंड वासियों का। तो हमारा आपसे निवेदन है कि आप लोग भी अगर कहीं कोई अनैतिक कार्य हो रहा हो या कोई अराजकता कर रहा हो, जैसे कि आजकल बहुत से बाहर के डेवलपर, बिल्डर, बिल्डर्स आ रहे हैं या अनैतिक तरीके से जेसीबी से कटान करते हैं या कुछ और करते हैं, तो इससे भूस्खलन भी होता है और हमारी वन संपदा उसको नुकसान हो रहा है और हमारे आवासीय क्षेत्रों को नुकसान होता है। और इससे ये हो रहा है कि हमारा जो एक हमारा स्थानीय निवासियों का जो मूल स्थान या जो मूल संपदा है, चाहे पुश्तैनी जो संपत्ति है, अगर वो बेच रहे हैं तो वो भी कम हो रही है। संपत्ति बेचना कहा जाता है जाड़ों की धूप के समान होता है कि हमें कुछ टाइम तो देखिएगा कि हमें कि हमें क्या धन आ रहा है या हमें एक धन का पर्याप्त मात्रा में धन हमें मिल गया है, लेकिन वो कुछ समय बाद हमें फिर वही जैसे जाड़ों की धूप के बाद फिर उसके बाद फिर ठंड शुरू हो जाती है तो वैसा ही हमें एहसास होता है। तो हमें तभी हम कहते हैं कि आप स्वावलंबन की ओर भी बढ़िए, जिसके पास कृषि योग्य भूमि कम भी है या उपजाऊ वो भूमि कम भी है तो वो भी औषधीय पादप हैं। ये फ्लोरिकर फ्लोरिकल्चर है मतलब ये हमारे फूल बागान का कार्य है या फूलों से संबंधित जो कार्य हैं, पॉली हाउसेस के जो कार्य हैं, उनमें हमारे बहुत से अनुदान हमारी सरकार की ओर से मिल रहे हैं। तो आप लाभ भी उठाएँ इस, इसका और अपनी आर्थिकी को भी सुधारें और इससे हमारे जो जीवन स्तर है वो भी सुधरेगा और हमारे आय के स्रोत भी बढ़ेंगे और हमारे पर्वतीय राज्य जो हमारा उत्तराखंड है इससे पलायन भी रुकेगा। हम तो कहते हैं हर एक राज्य का अपना अपना एक विशेष स्थान है, कोई से भी हमारे राज्य हों तो ये जैसे हमारा हिमाचल है और जैसे उत्तराखंड है तो हमारे उत्तराखंड में भी भू कानून अब एक आवश्यक ज़रूरत हो गया है। तो हमारे साथ बने रहने के लिए, हमारी वीडियो के साथ और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।